तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो भाई fighter जब से नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई है, इसने अपना अलग ही तहलका मचाना शुरू कर दिया है। यानी कि दोस्तों मैं आपसे अगर ये बात बोलूं कि जिस जिसने भी ये मूवी थिएटर में नहीं देखी उसने बहुत बड़ी चीज़ मिस कर दी, और वो अब नेटफ्लिक्स पे देख रहा है। और नेटफ्लिक्स पे देखने के बाद उसको वो चीज़, वो मज़ा नहीं आ पा रहा। वो यहाँ पे फील कर रहा है कि यार हमें ये मूवी थिएटर में देखनी चाहिए थी। और भाई अब नेटफ्लिक्स पे आ चुकी है, थिएटर में ढूंढने से ही मिल पाएगी। बुक माई शो पे देख लो, अगर हो सकता है मिल जाए। चलो नेटफ्लिक्स की बात करते हैं। नेटफ्लिक्स पे इसने अलग ही माहौल तैयार किया हुआ है भाई। भाई जिस मूवी को टॉप गन का एक डुप्लीकेट मटेरियल बोला जा रहा था, आज वो मूवी अपने जिसको बोल रहे थे कि भाई ये टॉप गन का डुप्लीकेट है और नकल है, भाई वो मूवी अपनी उस मूवी से भी आगे निकल गई। यानी कि टॉम क्रूज की टॉप गन से भी आगे भाई मूवी निकल चुकी है। भाई क्या यहाँ पे दोस्तों क्रेज़ अलग ही तैयार हुआ है। पूरी रिपोर्ट मेरे पास है, मैं आपको यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ, क्योंकि रिपोर्ट लंबी है इस वजह से मैं याद नहीं कर पाया, लेकिन कोई बात नहीं, पढ़ के बताता हूँ, बड़े ध्यान से सुनना। देखो 21 मार्च को नेटफ्लिक्स के ऊपर धमाकेदार एंट्री होती है fighter की, जो कि एक सुपर हिट साबित हुई। OTT platform पे खुद के बताए आंकड़ों के मुताबिक इस फिल्म को सिर्फ पहले हफ्ते में 5.9 करोड़ व्यूज़ आए, प्राप्त हुए सिर्फ पहले हफ्ते में। एंड जो अंग्रेज़ी फिल्में नहीं थी उसमें जो लिस्ट में भाई ये मूवी तीसरे स्थान पर थी। यानी कि ऑल इंडिया में जहाँ जहाँ पे नेटफ्लिक्स यूज़ होता है, देखते हैं जहाँ जहाँ भी, उसमें जितनी भी मान के चलो नॉन इंग्लिश मूवी थी, ठीक है, उसमें ये मूवी तीसरे स्थान पे थी। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पे जो नॉन इंग्लिश फिल्मों की लिस्ट की बात करें तो fighter को भारतीय टॉप गन मैवरिक कहा जा सकता है, उसमें कोई शक नहीं है। fighter को टॉप गन इंडियन मैवरिक के नाम से दोस्तों जाना जा रहा है, उसमें कोई शक नहीं है। दूसरी बात, दूसरे हफ्ते में इस फिल्म को पूरी दुनिया में 6.5 करोड़ व्यूज़ मिले। यानी कि पहले हफ्ते में कितने बताए मैंने, 5.9, दूसरे हफ्ते में यहाँ पे 6.5 करोड़ व्यूज़ मिले, जो कि पहले हफ्ते से 10.2% ज़्यादा थे। कुल मिलाकर सिर्फ 2 हफ्ते में ही इस फिल्म को 12.4 मिलियन व्यूज़, 4 मिलियन करोड़ व्यूज़ प्राप्त हुए। यानी कि दोस्तों ये कोई छोटा मोटा रिकॉर्ड नहीं है। जिसको इस नेटफ्लिक्स के व्यूज़ के बारे में पता है, जो यहाँ पे रिकॉर्ड रखता है, उसका दिमाग हिल जाएगा। ये वो रिकॉर्ड यहाँ पे भाई मिला है fighter को। एंड यहाँ पे ये रिकॉर्ड पहले से ही Dunki 3 हफ्तों में 10.4 करोड़ व्यूज़ प्राप्त किए थे, यानी कि Dunki ने 3 हफ्ते में 10.4 करोड़ व्यूज़ प्राप्त किए थे, जबकि fighter ने 2 हफ्ते में 12.4 करोड़ व्यूज़ प्राप्त करें, यानी कि fighter आगे हुई। अब बात करें सलार की, सलार ने 2 हफ्ते में 3.5 करोड़ व्यूज़ और यहाँ पे fighter ने 12 कर लिए। तो ये दोस्तों काफ़ी कमाल की बात है। एंड मज़े की बात दोस्तों इसमें और भी ज़्यादा हो जाती है कि असली Top Gun Maverick जो fighter से एक हफ़्ता पहले नेटफ्लिक्स पर आई थी, यानी कि fighter से एक हफ़्ता पहले टॉप गन यहाँ पे नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई थी, वो तो पहले ही हफ्ते में, मतलब पहले ही हफ्ते से गायब हो गई। इसके आगे कुल मिलाकर ये सिर्फ एक हफ़्ता ही चार्ट में टिक पाई और उसे अभी तक जितने भी व्यूज़ मिले वो fighter के कुल व्यूज़ का सिर्फ 1/4 ही हैं। यानी कि दोस्तों आप ये समझ सकते हैं कि भाई fighter यहाँ पे बड़े बड़े रिकॉर्ड बना चुकी है और उसने अलग ही यहाँ पे एक क्रेज़ भाई यहाँ पे कर दिया है अपना काम। भाई मैं आप लोगों से बार बार कह रहा था, बार बार कि भाई जाओ जाके देख लो, जाओ जाके देख लो, लेकिन भाई कोई यहाँ पे नहीं सुन रहा था। मतलब हर कोई ये सोच रहा था कि भाई ये मूवी हम नेटफ्लिक्स पे देख लेंगे, OTT पे देख लेंगे। तो भाई अब आ गई तो अब देखो। अब मैं वही तो कह रहा हूँ, अब जब नहीं देखी तो अब देख रहे हैं पब्लिक। अगर यही चीज़ मैं मानता हूँ, अगर ये वहाँ पे थिएटर में देखते ना तो भाई ये मूवी आराम से 600-700 करोड़ कर लेती। फिर भी इस मूवी ने देखो यहाँ पे 212 करोड़ कर लिया एंड यहाँ पे 300 करोड़ से ऊपर वर्ल्ड वाइड जा चुकी है आराम से। भाई वो मूवी सुपर हिट का टैग तो ले ही चुकी है, लेकिन फिर भी अफसोस तो कहीं ना कहीं रहेगा कि जो इसको रेस्पॉन्स नेटफ्लिक्स पे मिला, अगर वो थिएटर पे मिलता तो क्या होता। फिलहाल तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं तो आपको कितना लगता है, कितना एक्साइट हो आप लोग, एंड आप लोगों ने देखी नहीं देखी मूवी नीचे कमेंट में ज़रूर बताओ। तो मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में। Thanks for watching.